हलो दोस्तों, हमके कितने सारे ऐसे दोस्त है जिन्होंने अभी फिलाल उपना ग्रैजियूशन खतम किया है अपना ग्रैजियूशन खतम करने के बाद वो दुविदा में पढ़ जाते हैं कि आगे जाकर क्या करेंगे चाहे वो डिपलोमा के चात्रों, चाहे वो इंजिनेरिंग के चात्रों, क्या किसी अधर फिल्ड के चात्रों में तो आज हम देखते हैं कि दिपलोमा हो या इंजिनेरिंग के चात्रो वो eh में पढ़ जाते है क्योंकि उनकी संख्या में आजकल जादा बढ़ गई है तो इंजिनिरिंग और डिपलोमा के चात्रों के लिए मेरा एक सर्जेशन है या फिर या एक सउजेसिन के طור Sunday और अपना ऐप्ष फोर पर ही Unh1 रख शकते और इस पर वह अपना ॐ तर बना Sakra सकते कि समझे अगर कोई design फंद में जाना चाता है या फिर कोई किसी production द समझे पर किस अब्सक्धर्र में जाना चाता है तो प्रोडक्शन में जाना चाता है तो no problem या फिर quality में जाना चाता है तो no problem क्यूंकि job vacancies रहती है उसके हिसाब से उसको आसानी से मिल जाती है अगर design में जाना है तो थोड़ी बहुत दुविदाए हो जाते हैं software के courses करने पड़ते हैं या फिर उसके लिए जो requirement है उसको complete करना पड़ता है specially जो जिन लोगों ने B.E. किया है या फिर design courses किया है जिनका कुछ reference है वो लोग आसानी से क्या कर सकते design field में job पा सकते हैं क्योंकि थोड़ी बहुत उनकी link रहते हैं या फिर किसी के reference की वज़े से जाते हैं वो अलग बात रहते हैं अगर आपके पास reference नहीं है या फिर कुछ वैसा आपके पास talent especially courses या फिर आपके पास talent नहीं है तो डरिये मत उसके लिए एक solution simple solution है first of all आप लोग simply किसी छोटे से industry में join हो सकते हो और अपना जो work है या फिर जो अपना profile है जो quality रहने दो production रहने दो उसके लिए आप काम कर सकते हो उसके बाद side by side जो design courses रहते हैं उनको आप कर लो ताकि आपमें ओ improvement आ जाए और उसी के साथ जहां पर company में आप work करते हो वहां आप जाकर design के बारे में आपने सातियों से पूछ कर information ले सकते हो वहां से information लेकर और यहां पर जो आप course करते हो वहां पर थोड़ा बहुत software के बारे में जान ले और उसके बाद अगले ही साल या फिर एक दो साल छोड़कर design फिल्ड के लिए interview दे सकते हो तब तक आपका confidence level भी बढ़ जाता है और आसानी से आप challenge भी कर सकते हो कि मैं design फिल्ड में कर सकता हूं क्योंकि कुछ लोगों को problem रहते है इनिशली design में job नहीं मिलता आसानी से नहीं मिलता क्योंकि एक तो उनके पास software study नहीं रहते हैं अगर study रहते हैं तो practice नहीं नहीं रहता या फिर knowledge नहीं रहता या फिर interview clear नहीं कर सकती ऐसे हो जाता है इसका मतलब क्या first of all अंदर गुसो अंदर गुसने के बाद system कैसा है समझ लो और उसके बाद धीरे से आगे बढ़ने का खुदका plan बनो उसके हिसाब से work करो यह option आपके पास रहता है अगर नहीं आप लोग production या फिर quality में करना चाहते हो तो वो commonly वो field ज्यादा तर openings रहते है उदर आप लोग काम कर सकते हो उसका कुछ problem नहीं रहता है पर life क्या हो जाता है continuously design sorry in the production या field quality में उतना development नहीं रहता है knowledge रहता है पर उस level तक जो design में जो comfort zone रहता है या फिर एक prestige रहता है उतना नहीं रहता है comparatively knowledge तो रहता है but definitely तो अगर आप करना चाते है design or field design field में initially आपको नहीं मिलता है तो डरिये मत कुछ गवराये मत first of all you can also work for them with free of cost किसी company में अगर आप काम कर रहे हैं तो वहाँ पर free of cost काम कीजिए अंदर गुसिए किसी भी तरह first of all अंदर गुसने के बाद एक बार आपको system अगर समझ में आ जाता है तो आप आसानी से उपर जा सकते और अपना करियर में जो अपना target रहता है वह आई चू कर सकते थैंक यू